नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चानल भक्ति ज्यान में दोस्तों, एक समय की बात है एक गाउं में एक गरीब भ्रहमन रहा करता था वहनी अमित रूप से भगवान श्री विश्नु का पूजन करता था और उसकी भक्ति से प्रसन होकर भगवान विश्नु ने उसे दर्शन दिये और उसको अपनी मनो कामना मांगने के लिए कहा ब्रहमन ने कहा, मैं चाहता हूँ कि लक्ष्मी जी का निवास मेरे घर में हो जाए यह सुनकर विश्नु जी ने लक्ष्मी जी को प्राप्त करने का सरल मार्ग ब्राहमन को पता दिया विश्नु जी ने कहा, मंदिर के सामने एक स्त्री आती है, जो यहां आकर उपले थापती है तुम उसे अपने घर आने का निमंतरन देना वहेस्त्री ही देवी लक्ष्मी है देवी लक्ष्मी के तुम्हारे घर आ जाने के बाद तुम्हारा घर धन और धान्य से भर जाएका यह कहकर विश्नु जी चले गए अगले दिन सुबा चार बजे ही ब्रह्मन मंदिर के सामने जाकर बैठ कया लक्ष्मी जी भी उपले थापने के लिए आई तो ब्रह्मन ने उनसे अपने घर आने का निवेदन किया ब्रह्मन की बात सुनकर लक्ष्मी जी समझ गई कि यह सब विश्णु जी के कहने से ही हुआ है लक्ष्मी जी ने ब्रामन से कहा तुम महा लक्ष्मी व्रत करो सोला दिनों तक व्रत करने और सोलवे दिन रात्री को चंद्रमा को अर्ग देने से तुम्हारा मनूरत पूरा हो जाएगा ब्राम्मर ने देवी के कहे अनुसार व्रत और पूजन किया और देवी को उत्तर दिशा की और मूँ करके पुकारा और लक्ष्मी जी ने अपना वचन पूरा किया उस दिन से यह व्रत पूरी श्रद्धा से किया जाता है जो भक्त इसे पून श्रद्धा के साथ करता है, माना जाता है कि उसे अपार धन की प्राप्ती होती है, जै मालक्ष्मी तो कैसी लगी आपको आज की ये कहानी, ऐसी और नई कहानियों के लिए हमारे चानल भक्ति ज्यान को तुरन सब्सक्राइब करें, धन्यवाद